नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ softamo की ऑफिशियल YouTube Channel के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय या अलग टॉपिक के सामने आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं। इस बार का जो टॉपिक है हमारा वो है Ivano-Frankivsk National Medical University, जो कि यूक्रेन में आया हुआ है। उसके बारे में आज यहाँ पे हम लोग डिटेल इन्फॉर्मेशन लेंगे, लाइक कहाँ पे आया हुआ है, एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था उसका, कैसे आपको अगर पहुँचना है तो वहाँ पे पहुँच सकते हो, नंबर ऑफ हॉस्पिटल कितने हैं, कितने बेड का हॉस्पिटल है वहाँ पे, और नंबर ऑफ इंडियन स्टूडेंट कितने हैं। इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन हम लोग लेंगे और जानेंगे कि किस तरह से ये यूनिवर्सिटी एक बेटर ऑप्शन माना जा सकता है फॉर द इंडियन स्टूडेंट। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें, ताकि आने वाले दूसरे वीडियो की भी आप बेनिफिट ले पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Ivano-Frankivsk National Medical University के बारे में। Ivano-Frankivsk National Medical University जो है वो ivano frankivsk सिटी के अंदर आया हुआ है। अगर सिटी की हम लोग बात करेंगे बेसिकली ज्योग्राफी वाइज, तो सिटी जो है यूरोप से काफ़ी नज़दीक आया हुआ है। अगर उसकी बॉर्डर पे आप देखेंगे तो पोलैंड भी आया हुआ है, हंगेरी भी आया हुआ है, स्लोवेकिया भी है और रोमानिया भी आया हुआ है, एवं मोल्डोवा भी वहाँ से नज़दीक हो जाता है। तो काफ़ी हद तक वहाँ पे यूरोपियन कल्चर आपको देखने को मिलेगा। इवन ये जो सिटी है पहले पोलैंड में हुआ करती थी और वर्ल्ड वॉर के बाद ये सिटी जो है वो रशिया में शामिल हो गई थी और रशिया से जब यूक्रेन अलग हुआ तो ये कंट्री यूक्रेन में आ गई थी। तो काफ़ी हद तक आपको यहाँ पे यूरोपियन कल्चर देखने को मिलेगा। इवन वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनाया हुआ है वो ऑलमोस्ट यूरोप का सिमिलर आपको देखने को मिलेगा। अगर सिटी की हम लोग बात करेंगे तो सिटी का जो, अगर सिटी भी बोल सकते हो और पूरा ओब्लास्ट भी बोल सकते हो, जैसे यहाँ पे अपने वहाँ पे स्टेट होता है वहाँ पे ओब्लास्ट हो रहता है। तो ओब्लास्ट की अगर हम लोग बात करेंगे तो उसका जो ज्योग्राफी एरिया है वो करीबन 120 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है वहाँ पे। और पॉपुलेशन की अगर हम लोग बात करेंगे तो पॉपुलेशन करीबन करीबन 2,80,000 से 3 लाख के बीच में अभी है मौजूदा जो पॉपुलेशन है वो सिटी के अंदर। अगर हम लोग यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो Ivano-Frankivsk National Medical University जो है वो पूरे यूक्रेन के अंदर as per as accreditation norms third rank पे आती है पूरे कंट्री के अंदर। अगर एक्रेडिटेशन की हम लोग बात करेंगे तो हर एक टाइप का एक्रेडिटेशन अवेलेबल है। एमसीआई से एक्रेडिटेड है ऑलरेडी, WHO का भी उसको एक्रेडिटेशन है, एज वेल एज ECFMG से भी एक्रेडिटेड है। यानी कि आफ्टर कंप्लीशन ऑफ मेडिसिन आप कोई भी कंट्री के अंदर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो वहाँ की लाइसेंस एग्जाम क्वालिफाइड करके आप वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं।
यूनिवर्सिटी के एस्टेब्लिशमेंट की अगर बात करेंगे तो 1945 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, जबकि यूक्रेन रशिया का पार्ट हुआ करता था, यानी कि यूएसएसआर का। और अचीवमेंट की अगर हम लोग बात करेंगे तो पिछले 66 इयर्स के उसके कार्यकाल के अंदर करीबन 20,000 जितने मेडिकल स्टूडेंट्स को वहाँ से एजुकेशन प्रोवाइड मिल सकते हैं।
एजुकेशन भी आपको वहाँ पे मिल किया गया है।
एजुकेशन की अगर हम लोग बात करेंगे तो कम्प्लीटली इंग्लिश मीडियम स्टडी है वहाँ पे। वहाँ पे कोई भी वहाँ की लोकलाइज लैंग्वेज में आपको पढ़ाया नहीं जाता है। हाँ, हालांकि वहाँ पे जो उसका सब्जेक्ट है लैंग्वेज का वो छः महीने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। रीज़न एक ही है, क्योंकि मेडिकल जो सिस्टम है सिमिलर टू द रशिया है। वहाँ पे तीन साल का प्री क्लिनिकल रहेगा, तीन साल का क्लिनिकल रहेगा। तो जब क्लिनिकल पार्ट आता है तो पेशेंट के साथ इंटरेक्शन के लिए आपको वहाँ की जो लैंग्वेज है यूक्रेनियन लैंग्वेज, वो आपको सीखनी आवश्यक है। एजुकेशन सिस्टम की अगर हम लोग बात करेंगे तो वहाँ पे स्टूडेंट और टीचर का जो रेशियो है वो करीबन एक टीचर के सामने आठ से दस स्टूडेंट का रेशियो रहता है। तो वहाँ पे जो कंसंट्रेशन लेवल रहता है स्टूडेंट का एज वेल एज टीचर का, दोनों का काफ़ी अच्छा रहता है वहाँ पे, और बॉन्डिंग भी अच्छी रहती है टीचर की स्टूडेंट के साथ, जो कि रिजल्ट इंप्रूव करने में फ़ायदेमंद हो सकती है। और सिस्टम के बारे में दूसरी बात करेंगे तो वहाँ पे टोटली जो एजुकेशन है वो ई सी टी एस सिस्टम से प्रोवाइड किया जाता है, यानी कि यूरोपियन क्रेडिट ट्रांसफर सिस्टम से। अगर यूनिवर्सिटी में हम लोग बात करेंगे नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स कितने हैं वहाँ पे, तो करीबन तेरह जितना एफिलिएटेड हॉस्पिटल्स है जिसके साथ यूनिवर्सिटी का कोलेब्रेशन है, एज वेल एज यूनिवर्सिटी का खुद के हॉस्पिटल्स भी इसमें शामिल है। और करीबन जो बेडिंग कैपेसिटी है यूनिवर्सिटी का वो करीबन 2600 प्लस बेडिंग कैपेसिटी है। दूसरा जो यूनिवर्सिटी का प्लस पॉइंट है वो डेली क्लास टेस्ट लिए जाते हैं वहाँ पे, और वहाँ पे सबसे जो स्ट्रिक्ट बात है वो हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस है। जो और दूसरा जो मेन टाइमिंग वाली अगर बात करेंगे तो मॉर्निंग एट से वहाँ पे क्लासेस शुरू हो जाती है। तो ये चीज़ को कई बार नेगेटिविटी प्रमोट किया जाता है, जो कि बहुत गलत बात है। मॉर्निंग एट का क्लास होता है तो इंडियन स्टूडेंट के लिए डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए। रीज़न क्या है? क्योंकि यूक्रेन का और इंडिया का जो टाइम डिफरेंस है वो करीबन तीन घंटे के आसपास का टाइम डिफरेंस है। मीन्स वहाँ पे आठ बज रहे हैं, मीन्स इंडिया के अंदर ग्यारह हो रहे हैं। अगर स्टूडेंट ग्यारह बजे के टाइम पे के हिसाब से भी अगर खुद प्रिपेयर नहीं हो पा रहा है वहाँ पे, तो फिर वो उसकी गलती है। कई बार ऐसा बोला जाता है कि स्टूडेंट की अटेंडेंस कम है या वहाँ पे दिक्कत हो जाती है, क्लास पे स्टूडेंट पहुँच नहीं पा रहे, मॉर्निंग में आठ बजे होता है तो। लेकिन वो स्टूडेंट की भी गलती है, उसको खुद को मेडिकल की पढ़ाई करनी है। मेडिकल की पढ़ाई कभी भी ईजी पाथ नहीं है। वहाँ पे जो टाइम है और अटेंडेंस जो रिक्वायरमेंट है, जो डिसिप्लिन है, वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी, तभी जाके आपको सक्सेस मिलेगा। तो ये चीज़ों की बातों से थोड़ा बहक ना जाए, उतना ध्यान रखना ज़रूरी है आपको।
आज की डेट में अगर नंबर ऑफ इंडियन स्टूडेंट की हम लोग बात करेंगे तो करीबन 1200 जितना इंडियन स्टूडेंट वहाँ पे पढ़ाई कर रहा है आज की डेट में। यानी कि आपको वहाँ पे जो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट चाहिए, इवन आप सिटी सेंटर में भी घूमने निकलेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप सिर्फ यूक्रेनियन के बीच में घूम रहे हो। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे इंडियन स्टूडेंट मिल जाएंगे। वहाँ पे आप पार्क में जाते हो, शॉपिंग मॉल में जाते हो तो आप वहाँ पे खुद को अकेले नहीं पाएंगे कभी भी, क्योंकि इतने सारे स्टूडेंट होने की वजह से सब लोग कहीं ना कहीं पे तो मिल ही लेते हैं एक दूसरे से। अगर आप यहाँ से इंडिया से Ivano-Frankivsk जाना चाहते हैं तो सबसे पहला तो डिस्टेंस क्या है वो जानना ज़रूरी है। तो डिस्टेंस की अगर हम लोग बात करेंगे तो करीबन 5000 किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस है यहाँ न्यू दिल्ली से अगर इवानो का फ्लाइट डिस्टेंस हम लोग काउंट करते हैं तो। फ्लाइट की अगर बात करेंगे मीन्स कैसे जा सकते हो आप, ट्रांसपोर्टेशन क्या अवेलेबल है, तो इवानो के अंदर तीन टाइप का आपको ट्रांसपोर्टेशन वहाँ पे अवेलेबल है। वहाँ पे आपको डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी देखने को मिलेगा, वहाँ पे रेलवे स्टेशन भी अवेलेबल है जो कि कनेक्टेड है हर एक सिटी से यूक्रेन के अंदर। उसके अलावा वहाँ पे बस डेपो भी अवेलेबल है और उसके अलावा टैक्सी का तो ऑप्शन अवेलेबल रहता ही रहता है हर एक सिटी में। तो आपको बाय रोड जाना है, बाय ट्रेन जाना है या बाय फ्लाइट जाना है, वो आपकी विश है। अगर बाय फ्लाइट की हम लोग बात करेंगे तो बाय फ्लाइट के अंदर आप दिल्ली से या मुंबई से आप ट्रैवल करना चाहते हो या चेन्नई से या अपने यहाँ पे कोई भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, इवन अहमदाबाद है या दूसरा कोई भी बेंगलुरु है, कहीं से भी आपको ट्रैवल करना है आप ट्रैवल कर सकते हो, लेकिन वो कनेक्टेड फ्लाइट रहेगी हमेशा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे डोमेस्टिक एयरपोर्ट आया हुआ है। तो आपका जो फ्लाइट रहेगा यूक्रेन के अंदर अगर आप जा रहे हो तो वाया कीव भी जा सकते हो और या फिर वाया लवीव भी जा सकते हो। दोनों फ्लाइटें वहाँ पे आपको अवेलेबल रहेगी। लवीव की बात करेंगे तो Lviv it's a better option. क्यों? क्योंकि लवीव जो है इवानो से करीबन दो से ढाई घंटे के डिस्टेंस पे आया हुआ सिटी है। यहाँ से अगर आप जाते हो तो जो इंटरनेशनल जो फ्लाइट है वो कनेक्टेड रहती है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से। कुछ फ्लाइट जो होती है तुर्की में इस्तांबुल से होके जाती है, कुछ फ्लाइटें कजाकिस्तान में अल्माटी से होके जाती है, कुछ फ्लाइट जो है वो गल्फ कंट्री के अंदर शारजाह या दुबई से होके जाती है, कुछ फ्लाइट जो रहती है वो यूरोपियन कंट्री में पोलैंड से होके भी आती है। ये जो फ्लाइट रहेगी वो कीव तक जाएगी या लवीव तक जाएगी। उसके बाद वहाँ से आपको रेलवे ट्रांसपोर्टेशन यूज़ करना रहेगा। अगर कीव से इवानो आप जाते हो तो करीबन आठ से दस घंटे के बीच का जर्नी आपका लगेगा बाय ट्रेन। ट्रेन के अंदर अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे दो टाइप का फैसिलिटी ट्रेन में अवेलेबल रहता है, एक फर्स्ट क्लास और दूसरा होता है सेकंड क्लास। फर्स्ट क्लास की बात करेंगे तो एक कंपार्टमेंट रहता है, उसका दरवाज़ा होता है, वो कंपार्टमेंट के अंदर सिर्फ दो बंदे बैठ सकते हैं। और दूसरा जो होता है वो सेकंड क्लास होता है जिसके अंदर एक कंपार्टमेंट के अंदर फोर पर्सन।
तो आप इवानो से भी, कीव से भी इवानो जा सकते हो एवं लवीव से भी इवानो बाय ट्रेन जा सकते हो। उसके अलावा बस की अगर बात करेंगे तो बस के अंदर भी आपको करीबन दस एक घंटा तो लगेगा ही लगेगा इवानो से कीव जाने के लिए। और लवीव से अगर बात करेंगे तो करीबन दो घंटे जितना टाइम लगेगा। तो ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वहाँ पे आप बाय फ्लाइट भी जा सकते हो, बाय ट्रेन भी जा सकते हो और बाय बस भी जा सकते हो। और बाय टैक्सी आप विश है आपकी तो आप बाय टैक्सी भी जा सकते हो। अगर मल्टीपल स्टूडेंट होते हैं तो कई बार टैक्सी भी प्रीफर करते हैं। तो दोस्तों I think आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यहाँ पे ये बात ख़त्म नहीं होती है। इवानो का दूसरा और वीडियो भी आएगा आपके लिए, जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट इन्फॉर्मेशन हम लोग देंगे आपको। हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है उसके अंदर भी आपको काफ़ी सारी नई इन्फॉर्मेशन ivano-frankivsk के बारे में दी जाएगी, तो उसके लिए आपको ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी कैसी है, वहाँ पे फीस क्या है, वहाँ पे आपका ड्यूरेशन क्या लग रहा है और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी ज़रूरी है जब इवानो में आप एडमिशन ले रहे हो। तो, तो दोस्तों मेरा फिर से आज रिक्वेस्ट है आप सबको कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही बस, अपना ध्यान रखें, धन्यवाद।